हेलो बच्चों, तो आप सभी का आपके अपने YouTube channel Mission 2 पे आप लोगों का स्वागत है। तो बच्चों ये वीडियो आज क्लास टेंथ वाले बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो अपने एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। ठीक है, आज हम क्लास टेंथ के साइंस का 20 प्लस ऐसे क्वेश्चन को करेंगे जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, चाहे वो एग्जाम आपका Weekly Test हो जो अभी वर्तमान में चल रहा है, चाहे वो फिर Half Yearly Exam हो, अर्धवार्षिक परीक्षा, या फिर प्री बोर्ड, या फिर एनुअल एग्जाम जो आपके फाइनल एग्जाम है, सभी के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि हम 20 प्लस जो क्वेश्चन है हम छाट करके ले आए हैं। ठीक है बच्चों, ये आपका सेट वन है। ठीक है, विज्ञान का ये सेट वन है और इसके सारे क्वेश्चन को बहुत ही ध्यान से आपको देखना है और अच्छे से याद करके जाना है एग्जाम में। चलिए, इसका सबसे पहला क्वेश्चन जो दिया हुआ आपका, क्या दिया हुआ है, निम्न में से कौन सा पदार्थ लेंस के लिए प्रयुक्त नहीं किया जा सकता? तो ऑप्शन है जल, कांच, प्लास्टिक, मिट्टी। ठीक है, तो इसका राइट जो आंसर हो जाएगा बच्चों मिट्टी। मिट्टी जो है ये कांच बनाने के लिए उपयोग नहीं किया जा सकता है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग दूसरे नंबर सवाल पे। प्रकाश की किरणें गमन करती है। ठीक है, तो सीधी रेखा में, टेढ़ी रेखा में, किसी भी दिशा में, इनमें से सभी। तो प्रकाश की रेखा जो गमन करती है बच्चों, जाती है, वो हमेशा का हमेशा सीधी रेखा में गमन करती है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग तीसरे नंबर सवाल पे। यदि आपतन कोण 60 डिग्री है तो परावर्तन कोण का मान होगा। ठीक है, तो ऑप्शन है यहाँ पे 40 डिग्री, 60 डिग्री, 30 डिग्री, 120 डिग्री। तो आपको पता है बच्चों कि आपतन कोण जितना होता है, ठीक है, अगर आपतन कोण जितना होता है उतना ही परावर्तन कोण होता है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर देख लो, आपतन कोण यहाँ 60 है तो परावर्तन कोण भी यहाँ पे 60 डिग्री हो जाएगा। क्लियर है। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग फोर नंबर सवाल में। पानी है ना, पानी लिखा हुआ है, मिसप्रिंट है। पानी में अंशतः डूबी हुई पेंसिल टेढ़ी प्रतीत होती है। तो आप जब पानी में पेंसिल को डुबाते हो तो टेढ़ा दिखता है, तो ये किसके कारण से? ठीक है, अपवर्तन के कारण, परावर्तन के कारण, प्रकाश के कारण, या फिर उपयुक्त सभी। तो ये बच्चों अपवर्तन के कारण होता है। ठीक है, पानी में जो डूबा पेंसिल होता है वो टेढ़ा दिखाई देता है अपवर्तन के कारण। फाइव नंबर सवाल देखेंगे, किसी माध्यम के अपवर्तनांक का मान होता है, तो इसका जो मान होता है बच्चों साइन आई बटा sine R, option number A इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। आगे देखते हैं हम लोग सिक्स नंबर सवाल में, निर्वात में प्रकाश की चाल होती है। ठीक है, तो ऑप्शन है यहाँ पे तीन इंटू दस का पावर एट मीटर पर सेकंड, तीन इंटू दस का पावर दस मीटर सेंटीमीटर सेकंड, और दोनों या फिर कोई नहीं। तो निर्वात में जो प्रकाश की चाल है आपको याद रखना है तीन इंटू दस का पावर एट मीटर पर सेकेंड। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। चलिए सेवन नंबर सवाल देखेंगे आप। अगले सवाल, मानव नेत्र अभिनेत्र लेंस की फोकस दूरी को समायोजित करके विभिन्न दूरियों पर रखी वस्तुओं को फोकसित फोकस कर सकता है, ऐसा हो पाने का कारण क्या है? ठीक है, तो ऑप्शन है यहाँ पे जरा दूरदृष्टि दृष्टता, समंजन, निकट दृष्टि, दीर्घ दृष्टि, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा समंजन क्षमता, ठीक है, ऑप्शन नंबर बीस का बिल्कुल राइट हो जाएगा। चलिए एट नंबर सवाल देखेंगे, नेत्र के आगे का भाग उभरा रहता है जिसे कहते हैं, ठीक है। तो नेत्र का जो आगे का भाग जो उभरा रहता है बच्चों उसको हम लोग कॉर्निया कहते हैं, ऑप्शन नंबर बीस का बिल्कुल राइट हो जाएगा। चलिए अगला सवाल देखिए, नेत्र गोलक के लंबा हो जाने से कौन से दृष्टि दोष उत्पन्न होता है, ठीक है। तो जब नेत्र का का गोलक जब लंबा हो जाता है बच्चों तो उससे जो दृष्टि दोष उत्पन्न होता है वो निकट दृष्टि दोष, ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। याद रखना, नेत्र गोलक का लंबा होना निकट दृष्टि दोष, ठीक है। चलिए आगे नेक्स्ट सवाल देखते हैं हम लोग, क्या लिखा हुआ है, अवतल लेंस द्वारा किसी दृष्टि दोष को दूर किया जा सकता है, ठीक है। किस दृष्टि दोष को दूर किया जा सकता है, निकट दृष्टि दोष को, दूर दृष्टि दोष को, जरा दृष्टि दोष, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा निकट दृष्टि दोष, ठीक है। अवतल लेंस से किस दृष्टि दोष को दूर किया जाता है, तो निकट दृष्टि दोष को, ठीक है। और उत्तल लेंस से तो ये दूर दृष्टि दोष को, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट सवाल, ठीक है। हाँ, क्वेश्चन के नंबरिंग में आप टेंशन मत लेना, ठीक है। यहाँ पे चौदह नंबर क्वेश्चन लिखा हुआ है, इसमें आप टेंशन नहीं लेना, क्यों? क्योंकि हम सिर्फ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को लेकर आए हैं, ठीक है। हाँ चलिए इसका हम लोग चौदह नंबर सवाल देखते हैं, क्या लिखा हुआ, अभिक्रिया है ना, एन ए प्लस सी और एन और प्लस सी ओ में, ठीक है, क्या हो रहा है, सी उपचयन हो रहा है, सी अपचयित पदार्थ है, दोनों या फिर इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे देखो बच्चों कि सी जो है यहाँ पे सी के साथ ऑक्सीजन नहीं है, ठीक है, लेकिन जब इसका अभिक्रिया करवा रहे हैं तो सी के साथ ऑक्सीजन जुड़ जा रहा है, तो ऑक्सीजन जुड़ जाता है तो उसको हम लोग कहते हैं उपचयन, ठीक है। इसका मतलब सी का यहाँ पे कार्बन का क्या हो रहा है, उपचयन हो रहा है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। चलिए अगला देखते हैं, बुझा हुआ चूना का रासायनिक सूत्र है, ठीक है, तो क्या सूत्र है, C A O, C A C O three, C A O H two सभी, ठीक है। तो बुझा हुआ चूना का सूत्र जो है ये सी ए ओ एच टू, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा, ठीक है। आपको पूरा सूत्र है ना, आपके जो चैप्टर है टू उसका अगर पूरा सूत्र आपको देखना है बच्चों तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दे रहा हूँ, ठीक है, वहाँ पे सभी का सूत्र मिल जाएगा आपको, बुझा हुआ चूना हो गया और प्लास्टर ऑफ पेरिस, धावन सोडा, सारा का मिल जाएगा, ठीक है। आप एक बार में ट्रिक से याद कर सकते हैं। चलिए सोलह सोलह नंबर सवाल देखेंगे आप लोग, क्या लिखा हुआ है, निम्न में कौन संरक्षण का उदाहरण है, ठीक है, संक्षरण का उदाहरण है। तो लोहे की वस्तु पे जंग लगना, हाँ ये तो उदाहरण है। काली चा <laughs> सॉरी चांदी का काला हो जाना, हाँ ये भी सही है। तांबे की हरा हो जाना, हाँ ये भी सही है। तो उपयुक्त सभी इसका राइट आंसर रहेगा बच्चों ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। संक्षरण का उदाहरण मतलब जंग लगना है ना, लोहा में कैसे जंग लगता है, भूरा कलर का, चांदी में काला कलर का और तांबे में हरा कलर का, तो सभी जंग लगना है, संक्षरण का उदाहरण है। हाँ अब यहाँ पे देखो क्या लिखा हुआ है, रंधीय सूचक का उदाहरण, ठीक है, यहाँ पे गंधीय लिखना चाहिए, ठीक है। तो गंधीय सूचक का क्या उदाहरण है बच्चों, वेनिला, लौंग का तेल, प्याज, उपयुक्त सभी, तो सभी, ठीक है, सभी जो है ये गंधीय सूचक है, याद रखना गंधीय सूचक, यहाँ पे रंधीय लिखा हुआ है, गंधीय होगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट सवाल देखते हैं हम लोग। अगला सवाल, सोडियम लवण का परिवार है, ठीक है, तो सोडियम लवण का जो परिवार है N S N A C L sodium chloride, sodium sulphate N A two S O four, दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो दोनों है बच्चों, दोनों जो है ये सोडियम लवण का परिवार है, ठीक है। उन्नीस नंबर सवाल देखेंगे, इनमें से कौन सा कथन असत्य है, मतलब कि कौन सा कथन जो है ये गलत है, ठीक है। तो देखिए चार ऑप्शन आपके पास। टमाटर में ऑक्जेलिक अम्ल पाया जाता है, हाँ ये तो सही है क्योंकि टमाटर में ऑक्जेलिक अम्ल होता ही है। इमली में साइट्रिक अम्ल होता है ना, ये गलत है, क्यों? क्योंकि इमली में जो होता है वो टार्टिक अम्ल होता है। क्या होता है? टार्टिक अम्ल, ठीक है, तो ये गलत हो गया। तो इनमें से असत्य पूछा था तो ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं हम लोग बीस नंबर सवाल में क्या लिखा हुआ है, एंटासिड का उदाहरण है, ठीक है। तो milk of magnesia, baking soda, उपयुक्त सभी, इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो इसका जो राइट हो जाएगा उपयुक्त सभी, ठीक है, मतलब दोनों, ठीक है, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया भी और बेकिंग सोडा भी। आगे देखते हैं हम लोग नेक्स्ट सवाल क्या लिखा हुआ है, मैग्नीशियम पाया जाता है, ठीक है। तो मैग्नीशियम किस में पाया जाता है? क्लोरोफिल में, लाल रक्त कण में, श्वेत रक्त कण में, इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बच्चों आप लोग का क्लोरोफिल में। मैग्नीशियम जो पाया जाता है वो क्लोरोफिल में पाया जाता है। अट्ठाईस नंबर सवाल देखेंगे आप लोग, वृक्क का संबंध किस तंत्र से है? तो वृक्क का है ना, वृक्क का संबंध जो है बच्चों ये आपका उत्सर्जन तंत्र से है, याद रखना, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। हाँ नेक्स्ट सवाल देखो, पौधों में भोजन के स्थानांतरण के लिए उत्तरदायी है। तो भोजन का स्थानांतरण, ध्यान रखना, भोजन का स्थानांतरण, जाइलम फ्लोएम दोनों ये कोई नहीं। तो भोजन का स्थानांतरण जो होता है बच्चों ये फ्लोएम करता है, ठीक है। हाँ लेकिन जल, जमीन से, जड़ से जल, खनिज, लवण ये सब का जो वहन करता है उसको हम लोग जाइलम कहते हैं, लेकिन भोजन का जो वहन करता है उसको हम लोग फ्लोएम कहते हैं, तो याद रखना इस चीज़ को। आगे देखो नेक्स्ट सवाल, थायरोक्सिन का स्रवण के कौन सा तत्व आवश्यक है, ठीक है। तो ऑप्शन है नाइट्रोजन, आयोडीन, कैल्शियम, मैग्नीशियम। तो थायरोक्सिन थायराइड ग्रंथि से होता है, तो ये आपका आयोडीन का आवश्यक तत्व है इसका, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल देखो, कौन सा पदार्थ हार्मोन पत्तियों के मुरझाने के लिए उत्तरदायी है, ठीक है। तो ऑप्शन है ऑक्सीजन, साइटोकाइनिन, एब्सिसिक अम्ल, जिब्रेलिन, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बच्चों आप लोग का ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, एब्सिसिक अम्ल। नेक्स्ट सवाल है बच्चों यहाँ पे वृक्क का संबंध किस तंत्र से है, ठीक है। तो उत्सर्जन तंत्र, पाचन तंत्र, श्वसन तंत्र, परिवहन तंत्र। तो इसका भी जस्ट हम बताएं क्या, उत्सर्जन तंत्र, ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। तो ये था मेरे प्यारे बच्चों सारा का सारा वीवीआई क्वेश्चन, ठीक है, जो कि आपके सभी एग्जामों के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। क्लास टेंथ के, चाहे वो weekly test, half yearly test या फिर प्री बोर्ड या फाइनल बोर्ड, सभी के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है, ठीक है। और अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जो घंटी वाला बटन है उसे ज़रूर दबा देना, ठीक है। इसके जैसे ही सेट टू आता है, ठीक है, तो आपको जल्द ही अपलोड मिल जाएगा, ठीक है। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाकी कोई भी दिक्कत होती है हमारे इंस्टाग्राम से, टेलीग्राम से, व्हाट्सअप से आप हमसे जुड़ सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.